सबसे बड़ी एक खबर सामने आ रही है कि निफ्टी में आने वाली है बहुत बड़ी गिरावट। ये गिरावट कब और कैसे आ सकती है, आइए देखते हैं। यहाँ पर कहा गया है कि अगले 20 दिन में 1000 पॉइंट निफ्टी और नीचे आके गिर सकता है। 1000 पॉइंट याद रखिएगा बहुत बड़ा होता है। और ये किसके द्वारा कहा गया है? ये C L S A chartist के द्वारा एक अनुमान किया गया है। कहते हैं कि यहाँ पर निफ्टी 50 इंडेक्स में मौजूद स्तर से करीब 1000 अंक और नीचे आ सकता है। दिग्गज brokerage firm, firm C L S A के टॉप चार्टिस्ट लॉरेंस बालांको, ये यहाँ देख सकते हैं, लॉरेंस बालांको ने एक अनुमान लगाया है। निफ्टी 50 पहले ही अपने 26,227 के हालिया शिखर से करीब 7% नीचे आ चुका है, जो उसने 27 सितंबर को छुआ था। देखिए, और आगे कहते हैं कि बालेको को उम्मीद है कि निफ्टी मौजूदा स्तर से और नीचे जाएगा। फिलहाल निफ्टी पूरी तरीके से देखिए, निफ्टी हमने देखा है कि निफ्टी पिछले 3 हफ्तों से मार्केट एक रेड जोन में है, मार्केट में सीधा सीधा एक गिरावट देखा जा रहा है। आगे का ये बात है कि देखिए, ग्लोबल बाजार बाजारों से सुस्त संकेत, गिफ्ट निफ्टी की फ्लैट चल रही है, डाउ जोन्स भी बहुत बड़े आज नंबर के साथ मार्केट नीचे नहीं गया है। अगर देखा जाएगा तो आज वर्ल्ड मार्केट पूरी तरीके से या एशियन मार्केट के बारे में बात करेंगे तो एक मिक्स्ड मूव था। क्या भाई मिक्स्ड मूव का मतलब है कि कुछ प्लस में बंद हुए हैं, कुछ माइनस में बंद हुए हैं। ग्लोबल मार्केट्स की बात करेंगे वो भी कुछ ऐसे ही रहा है। ग्लोबल मार्केट, ग्लोबल ग्लोबल बाजार से सुस्त संकेत मिल रहे हैं। गिफ्ट निफ्टी और एशियाई बाजार फ्लैट कारोबार कर रहा है। डाउ फ्यूचर्स में दबाव देखने को मिल रहा है। इधर कल यूएस बाजार भी एक छोटे से दायरे में कारोबार करते रहे। लगातार दूसरे अमेरिकी बाजार फ्लैट बंद हुआ। इस जिसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मार्केट में अभी मोमेंटम नहीं है, सिर्फ आम विदेशी बाजार में ही नहीं, और उसका असर आज पड़ा भी है, भारतीय बाजार में उसका असर पड़ा है। अगर आप देखेंगे तो बैंक निफ्टी पहला 15 मिनट के कैंडल के अंदर ही पूरा सारा दिन ट्रेड करता रहा, मार्केट ना ऊपर गया और ना नीचे आया। यहाँ पर आगे कहते हैं कि एस एंड पी 500 इंडेक्स लगातार दूसरे दिन गिरकर बंद हुआ है। जहां पे डाउ जोन्स बिल्कुल फ्लैट चल रहा है, वहीं पर यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एस एंड पी जो है वो कम से कम फाइव पाँच सौ पॉइंट और नीचे आके बंद हुआ है। और आगे कहते हैं कि 6 हफ्तों में पहली बार लगातार दूसरे दिन मतलब ये एक बड़ा संकेत है आगे आने वाले समय में गिरावट का। देखिए आज का अगर क्लोजिंग बेल देखेंगे तो हमें यहाँ पर दिखता है कि सेंसेक्स लगभग यहाँ पर नीचे आके बंद हुआ है लगभग 139 पॉइंट, जहाँ पर कल मार्केट में सेंसेक्स में हमने देखा था मार्केट कम से कम 900 पॉइंट कल बंद हुआ था। मैं कल की बात कर रहा हूँ, आज 139 पॉइंट कुल मिला के सेंसेक्स में भी लाल रंग बिल्कुल चमक रहा है। देखिए निफ्टी का आज का अगर हम क्लोजिंग की बात करते तो निफ्टी आज बंद हुआ है चार चौबीस हज़ार चार सौ छत्तीस के आसपास। और मैंने आपसे कहा था, और ये कल का भी क्लोज के आसपास है, कल भी लगभग इसी नंबर के साथ पास बंद हुआ था। और मार्केट में मैंने आपको एक साफ बात कही थी कि मार्केट जब तक चौबीस हज़ार सात सौ पैंतीस के ऊपर कामकाज ना करे तब तक मार्केट में बाइंग और एग्रेसिव बाइंग आना मुश्किल है या बहुत ज़्यादा मुश्किल है। आज मार्केट पूरी तरीके से कंसोलिडेट हुआ और मार्केट ये जो एक रेंज बना था, यहाँ पे जो आपने जो रेंज बनता हुआ देखा था 24,436 के मार्केट यहाँ से ऊपर ज़रूर गया था, लेकिन बहुत ज़्यादा मार्केट में वोलेटिलिटी आज था नहीं। मार्केट आज पूरी तरीके से विदेशी बाज़ारों को फॉलो करके मार्केट एक ही रेंज के अंदर काफ़ी देर रुका हुआ था और एक आर्क नुमा मार्केट ने आकृति भी बनाई थी। ये आर्क नुमा जो आकृति होती है ये मार्केट का एक संकेत होता है कि मार्केट पूरी तरीके से एक ही रेंज में घूम रहा है, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा रिटेलर्स को कम से कम फ़ायदा नहीं होता है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सेलर्स का जो प्रीमियम घटते रहता है उनको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है। इन्हीं सब चीज़ों को आइए एक बार हम अभी चार्ट पे एक बार हम देख लेते हैं। देखिए आज मार्केट बंद हुआ है 24,436 के आसपास और 20 ईएमए से भी मार्केट में पता चल रहा है कि मार्केट लगातार एक डाउन ट्रेंड मार्केट देता आ रहा है और मार्केट कल के मार्केट से भी और 36 पॉइंट मार्केट नीचे आके बंद हुआ है। देखिए मार्केट पूरी तरीके से बेयरिश है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन मार्केट में अगर आप बाइंग की तरफ थोड़ा भी मन अगर करता है तो देखेंगे तो बाइंग अभी 24,700 के ऊपर ही जाके मार्केट में बाइंग का एक सिनेरियो बन सकता है। क्यों ऐसा? क्योंकि मार्केट इसी रेंज के आसपास मार्केट ने बहुत बार सपोर्ट लिया है और मार्केट का सपोर्ट लेना यहाँ पे बनता भी। आप देखिए मार्केट इस तरीके से सपोर्ट लेके फाइनली मार्केट ये दूसरा दिन है कि मार्केट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के नीचे मार्केट क्लोज दे रहा है और यहाँ से मार्केट का और नीचे जाने का प्लान हो सकता है। कल तक मार्केट ने एक यहाँ पे क्लोज दिया है, ट्रेंड लाइन की ट्रेंड लाइन तो नहीं कह सकते, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के नीचे मार्केट ने क्लोज दिया है।
आज उससे भी नीचे क्लोज हुआ है और इसके बाद मार्केट का जो अगला छलावा है वो मार्केट को 23,900 तक ले जा सकता है। आपको याद होगा इस लेवल के बारे में हमने कई हफ्तों तक बातें की थी जब मार्केट इस एरिया से घूम रहा था, यह अगस्त का महीना था। इसी एरिया के बारे में हमने जुलाई महीने में भी बातें की थी 23,900 के बारे में। अब दोबारा उसी के बारे में बात करने का वक्त आ चुका है। ऐसा बहुत होता है, मार्केट एक ऐसी जगह है जहाँ पे आपको एक ही जगह पे साल में दो चार पाँच छः बार भी मार्केट आपको लाके पटक सकता है। लेकिन इस बार की बातें थोड़ी अलग है। मैंने थोड़ी देर पहले जिक्र किया है कि मार्केट अभी निफ्टी आपको 1000 पॉइंट और नीचे जाता हुआ दिख सकता है। अगर हम आज से ही गणना करते हैं, मान लेते कि मार्केट आज जहाँ पे है, यहाँ से अगर हम 900 या 1000 पॉइंट की अगर बात करते हैं तो मा-, मार्केट यहाँ से 23,400 के आसपास पहुँचता है। तो यहाँ पे हमारे सामने अभी एक चुनौती है कि मार्केट 23,400 के पास पहुंचेगा तो किस बेस पे पहुंचेगा। देखिए, उससे पहले मार्केट को इस रेंज को तोड़ना पड़ेगा तेईस हज़ार नौ को, तेईस हज़ार नौ सौ को, क्योंकि ये मार्केट का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। इसके बाद अगर मार्केट चाहे तो वापसी कर सकता है। अगर इसको भी ब्रेकडाउन देता है तब जाके हम यहाँ पर 23,400, ये है 23,400 का लेवल, पहले 500 आएगा, उसके बाद अगर मार्केट का मूड ठीक रहता है तो फिर धीरे-धीरे इसके नीचे और कामकाज करेगा। तो मार्केट इस तरीके से आपको नीचे आता हुआ समय के साथ-साथ दिख सकता है। लेकिन अभी, अभी अगर हम बात करते हैं ऊपरी दिशा की, अगर हम बाइंग साइड की बात करते हैं तो यहाँ पे एग्रेसिव बाइंग के बारे में तो पूरी तरीके से अभी मार्केट, आ, अभी देखिए मार्केट बेरिश है और बुलिश होने में वक्त लगेगा। बुलिश अगर होता भी है तो वो डिपेंड करता है कि मार्केट किस मोड़ से अपने आप को मोड़ता हुआ नजर आएगा। फॉर एग्जाम्पल, मार्केट आज जहां पे बंद हुआ है उस जगह को ध्यान से देखेंगे तो ये भी आपको अगस्त महीने में एक ब्रेकआउट का संकेत मार्केट को यही से लगा था। ध्यान से देखिए, ये मार्केट के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, यही लेवल जो आज का लेवल है 24,436। तो इसी लेवल को मार्केट ने इससे पहले भी अच्छा खासा देख चुका है <coughs> और ब्रेकआउट का जो कैंडल है वो ये वाला है। तो उसी तरीके से हो सकता है मार्केट को यहाँ पे ही एक सपोर्ट हमको देखिए, ये सब कब बातें सही होगी जब मार्केट यहाँ से धीरे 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 करके वापसी करेगा। लेकिन फिर भी बाइंग साइड में एंट्री करना बहुत ज़्यादा गलत हो जाएगा। वो इसलिए क्योंकि मार्केट किसी भी वक्त थोड़ा सा यहाँ पे पुल बैक लेके इसी को रेजिस्टेंस मान के मार्केट यहाँ से आपको नीचे जाता हुआ दिख सकता है और फिर मार्केट आहिस्ता आहिस्ता करके इन सब लेवल के पास आना शुरू होगा।
इसलिए मार्केट को पूरी तरीके से अभी एक तरफा देखना सही नहीं होगा। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर हम देखते हैं यहाँ पे, तो हमें यहाँ पे कुछ चीज़ें बहुत साफ नज़र आती है। और वो क्या चीज़ें हैं, वो ये है कि मार्केट 22 तारीख का जो ये क्लोज था, इस 22 तारीख के क्लोज को आप ध्यान देंगे और आज के क्लोज को ध्यान देंगे, लगभग लगभग मार्केट सिर्फ 36 पॉइंट, मैंने आपको पहले ही कहा सिर्फ 36 पॉइंट मार्केट नीचे आया है। तो सारा दिन मार्केट ने फिर क्या किया, सारा दिन मार्केट अपने ही रेंज के अंदर चलता रहा। देखेंगे तो मार्केट एक हवा महल बना का बनाया था यहाँ पे, छोटा सा अपने ही स्तर का मार्केट ने अपना अपने हिसाब से काम किया, ऊपर जाने की कोशिश की, मार्केट को सफलता मिली नहीं। क्यों सफलता नहीं मिली इसके बारे में मैंने आपको शॉर्ट टाइम में मैंने बताया था कि मार्केट यहाँ पे आके रुका था, तो उसको अगर मार्केट क्रॉस भी करता है तो भी बाइंग नहीं आएगा। 700 को क्रॉस करना जरूरी है। बहुत सारे लोग सोचेंगे कि भाई यहाँ पे 600 को क्रॉस कर दिया तो मार्केट में बाइंग नहीं आए, ऐसा नहीं होता है। इसके लिए मार्केट में आपको थोड़ा सा वक्त बिताने के बाद समझ में आएगा कि मेजर रेजिस्टेंस और मेजर सपोर्ट क्या-क्या है। अभी देखिए, एक चीज़ आज अच्छा ज़रूर हुआ है कि कल के लिए हमारे पास एक नया सपोर्ट आके हमारे पास रुक गया है, और वो सपोर्ट है आपका ये आज का चौबीस हज़ार तीन सौ सतहत्तर का, जो कल अगर मार्केट गैप अप भी अगर खुल जाता है तो यहाँ से मार्केट में खरीदारी या बिकवाली का संकेत अभी भी नहीं मिलेगा। वो इस वजह से आपको पहले समझना पड़ेगा। देखिए मार्केट यहाँ से शुरू होता है और धीरे-धीरे करके फिर ऊपर गया, और ये लेवल कौन सा, चौबीस हज़ार छह सौ का। मार्केट जब इस लेवल को तोड़ेगा फिर मार्केट में 700 का लेवल आएगा, उसके बाद फिर मार्केट में बाइंग का सिचुएशन बनेगा, उससे पहले बाइंग नहीं आएगा। बहुत सारे लोग कल क्या करेंगे, अगर गैप अप खुल गया तो तुरंत बाइंग की तरफ भागेंगे। यही सबसे बड़ा कमजोरी लोगों का होगा। क्यों? क्योंकि देखिए आज जिस तरीके से मार्केट खुला, 600 के पास गया, मार्केट रिवर्स हो गया, उसी तरीके से कल भी यही सिचुएशन क्रिएट कर सकता है। या मार्केट आपको 600 तो क्रॉस करवा देगा और फिर मार्केट 700 से क्यों ना रिवर्स हो जाए, तो 700 के पास मार्केट को सस्टेन करने देना पड़ेगा। आधा पौन घंटा मार्केट अगर रुकता है 700 के ऊपर, 24,700 के ऊपर, तभी जाके हमको बाइंग साइड में कुछ अच्छा होता हुआ दिख सकता है और मार्केट वहां से अच्छा मोमेंटम पकड़ सकता है। इसके उलट अगर मार्केट शुरुआत से ही अगर डाउन ट्रेंड रहता है, पहले 15 मिनट, आधा घंटा, कई बार होता है कि मार्केट शुरुआत का 15 मिनट तो नीचे चला आता है और फिर अगला 15 मिनट वापस मार्केट सपोर्ट के ऊपर काम करने लगता है, तो ऐसे समय पे मार्केट का फिर से कंसोलिडेट होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। तो ऐसे मौके पे सबसे पहले यही देखना पड़ेगा कि मार्केट शुरुआत का आधा घंटा क्या कर रहा है। अगर मार्केट शुरुआत के आधे घंटे में इस सपोर्ट जोन के नीचे, ये सपोर्ट जोन कौन सा है, 34,377, इसके नीचे मार्केट अगर रह जाता है, टिक रहा है, रुक रहा है, तो फिर नीचे मार्केट और जा सकता है और वो मार्केट को आहिस्ता आहिस्ता फिर 24,000 तक लेके जाने की क्षमता रखता है, क्षमता रखता है। देखिए चौबीस हज़ार अपने आप में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, क्योंकि आपको पता ही है कि मार्केट राउंड फिगर अपने आप में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी होता है और रेजिस्टेंस भी होता है। तो पहले चौबीस हज़ार तक जाएगा और उसके बाद फिर और सौ पॉइंट नीचे आ सकता है। लेकिन मार्केट को उसके अंदाज से मार्केट को देखना पड़ेगा। आप अगर आप इसको बहुत पहले की नज़र से देखते हैं तो हमें यहाँ पे क्या दिखाई देता है कि मार्केट इससे पहले इन सब जगह पे आ चुका है और ये अगस्त महीने में आपने देखा कि बहुत बड़े गैप डाउन के साथ मार्केट खुला था और फिर मार्केट सीधा सीधा नीचे गया और तेईस हज़ार नौ सौ के पास अगस्त महीने में रुका था। तो उन सब दिनों को भूलना अब बिल्कुल भी नहीं है और मार्केट इस तरीके से काम करता हुआ आ रहा है तो मार्केट में आप लगातार एक यहाँ पे अनोखे प्रकार का एक ट्रेडिंग अभी आप देखते हुए मार्केट को देख सकते हैं। यहाँ पे अगर हम एक चीज़ और सामने हमारे नज़र में आ रहा है उसको भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए मार्केट एक बहुत शानदार ट्रेंड लाइन को भी फॉलो करता आ रहा है, ठीक है। इस मार्केट को, इस ट्रेंड लाइन को याद रखिएगा। तो मार्केट जिस प्रकार से मार्केट ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, आपको मार्केट कल के दिन इसी इसी आ, इसी नंबर के आसपास, इसको मैं हटा देता हूँ तो चीज़ें समझ में आएगी। देखिए मार्केट बार बार सपोर्ट इसी रेंज के पास जाके ले रहा है। मार्केट जब नीचे आना शुरू हुआ लगभग इस महीने के दस तारीख से, तो मार्केट इस रेंज को सपोर्ट लेके हुए आ रहा है। तो कल के दिन मार्केट अगर खुलता है और मार्केट नीचे जाना शुरू करता है तो हो सकता है आपको चौबीस हज़ार दो सौ के आसपास अगर मार्केट जाता है तो यहाँ पे एक सपोर्ट लेके फिर मार्केट दोबारा ऊपर की तरफ थोड़ा बहुत एक पुल बैक दे सकता है। इन छोटी-छोटी बातों को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा तो मार्केट में एक बहुत अच्छा खासा आ, मार्केट के बिहेवियर को समझने में काफ़ी आसानी आपको होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।